मख्टराणी की जवानी कुचल डाला पुलिस ने बरसों बरसों तक खेलती रही महिला टीचर की जवानी से दागदार वर्दी जिस पुलिस के उपर अपराधियों को कुचलना आम जनके सुरक्षा की संपुरुण जिम्मेदारी हिफाजत करने का दाइत्व यदि वही पुल उनका राज नहीं है और देश आजाद भी नहीं है यदि ऐसा हो रहा है तो देश के मालिकों के उपर तो यदि ऐसा कहर ढाया जा रहा है मुल्क के मालिकों के उपर तो यह जानना पड़ेगा यह समझना पड़ेगा कि संपिधान की सत्ता देश में नहीं रह गई है आखिर ग कार करने वाली एक महिला टीचर के बरबादी की दास्तान पर आज का हमारा यह वीडियो जिसे पुलिस ने पुलिस की नाकामियों राक्षसी सुभाव के कारण अपने छोटे-छोटे बच्चों को छोड़ कर पती के साथ जेल जाना पड़ता है बृद्य पिता को पुलिस ने कूच-कूच कर अधमरा बना दिया और हटा-कटा गबरू जवान मजदूर पती की इस तरह से पिटाई किया कि वह खड़ा होकर चलने लायक नहीं रह गया रेंग-रेंग कर चलने लगा था पती को पुलिस ने नकसली बना कर जेल भेज दिया मामला यहीं तक नहीं रोका अध्यापिका मैम पर पुलिस ने गंभीर धाराओं के साथ राज द्रोह का मुकदमा भी लगा दिया 11 साल तक जेल में काटने के बाद जब अध्यापिका नियाले द्वारा निर्दोस साबित होकर बाहर आई तो सब कुछ बरबाद हो चुका था लुट चुके थे खुबसूरत जीवन के सपने और गुजर चुका था मांग का सिंदूर दैनिक भासकर साइथ अन्य सुचनाओं का संग्यान लेकर आज का हमारा ये वीडियो हम आपको ले चलते हैं देश के 36 गड़ में 36 गड़ का बस्तर और दंतेवाडा इलाका जो नकस असलियों के बीच लगातार ठक रहाट होती रहती है इन घटनाओं में दोनों तरफ से जाने भी जाती हैं और दोनों के बीच अगर कोई कुचला जाता है कोई मारा जाता है कोई सताया जाता है किसी को प्रतारित किया जाता है और किसी की बरबादी ये दी होती है तो वह न माँ बाप का हाथ बटाते हुए मजदूरी करती थी, किसी प्रकार बारहवी तक की पढ़ाई उसने उसी महावल में मजदूर पिता के साथ उनके सानिधि में कर लिया। इसकूल में पढ़ाने का दाई तुमिला मश्टरानी हो गई, अध्यापिका हो गई और फिर पढ़ाई भी जारी रखा। ये कैसा इलाका जहां बच्चे सिक्षा से बंचित होते हैं, उन्हें डर होता है उनके परिवारों को कि नकसली बच्चों का आपहरण कर लेंगे, उन्हें माल डालेंगे, इसलिए लोग अपने बच्चों को स्कूल नहीं भेजते हैं। सोनी का जुनून था, हम ऐसे बच्चों को पढ़ाएंगे, इसलिए बरस 2002 में बिद्याले जुआइन करने के साथ ही, वह गाओं में घूम घूम कर बच्चों को इकटा करती हैं, कहती है अपने बच्चों को भेजो, कोई डर नहीं है, नकसली आ नहीं आएगा, आप भी मज दूरी करते, मर गए, और आपके बच्चे भी मजदुरी करेंगे, बहजिये, बच्चे पढ़ली करके अच्छे नागरीग बनेंगे, सोनी को पढ़ाने का जुनून था, और उसका प्यार देख करके, लोगों ने बच्चों को स्कूल में भेजा, बच्चों को अच्छी त सोरी सोनी को पुलाया गया उस महा पंच्यायत में देखा नक्सली बैठे हुए हैं जो नक्सली के सरदार हैं उनके लिए चवकी तखत बिच्छा हुआ है उस पर विष्टर डाला गया है बैठे हैं चारों तरफ से कई दरजन की संख्या में बंदूग धारी उनकी सुरक्षा करते हैं वे देखे जा रहे हैं और जमीन पर बैठे हुए हैं गाँओं और इलाके के लोग नक्सली नेता अपना फर्मान सुना रहे हैं सोनी से पूछा, तुम बच्चों को पढ़ा कर हमारे खिलाब महाल तयार कर रही हो, तुम ही से पूछ रहा हूँ, बच्चों को पढ़ा कर तुम महाल तयार कर रही हो हमारे खिलाब, तुम उनके परिवार वालों को बरगलाती हो, हम तुम्हें जिंदा नहीं छोड़ेंगे, तुम्हारा काम तमाम कर देंगे और सारे स्कूलों को धुस्त कर देंगे हमारी ताकत का आसास है तुमको पहली बार सोनी सोरी ने देखा था नकसलियों को लेकिन पता नहीं कहां से साहस आया सोनी बताती है कि हमने हाथ जोड़ कर कहा आप और पुलिस प्रसासन सेना की मिलना चाहिए आप सभी से हाथ जोड़ करके गुजारिश कर रही हूं कि इन्हें पढ़ने दिया जाए यदि हमकर सुरवार होंगे तो जो चाहे हमें सजा दीजिएगा नक्सलियों ने फरमान सुनाया सोच बिचार कर बताओ यदि तुम्हारे यहां से रहकी हुई तुम्हा ब्रिगुटी तन गई है और नक्सलियों ने भी सोनी पर अपनी नाराजगी प्यक्त किया क्योंकि यह जवाब सवाल करती है सोनी के मजदूर पती को पुलिस उठा ले गई है उसकी कुटाई की बिजली के साट लगाए गए करिंट लगाने के बाद और कुटने के बाद न दिपिता को बुरी तरह से मार पीट करके अधमरा कर दिया गया इतने पर भी उन्हें संतोस नहीं हुआ तो बर्ष 2011 में सोनी के उपर गंभीर धाराओं में मुकदमा दर्ज किया गया पीटा गया बिजली के साट लगाए गया और नंगा करके उसे बुरी तरह से पीटा गय इतने पर ही पुलिस का गुसा सांत नहीं होता है, सोनी बताती है कि हमारे गुपतांग में पत्थर डाल कर हमें प्रतारित किया गया दैनिक भासकर से बारता करते हुए सोनी कहती है कि जो कुछ हुआ उसे हम बता नहीं सकते किस प्रकार का बरबर बेवहार पुलिस ने हमारे साथ किया हम उसे वह बताने लायक नहीं है आज भी बिजली के बल्ब जलाने में सोनी को डर लगता है स्विच तक हात नहीं पहुँच पाता क्योंकि बिजली का करंट जिस तरह से उन्हें दिया गया था दोस्तों गंभीर धाराओं के साथ पुलिस मुकदमा दर्ज करती है सोनी के उपर और राष्ट द्रोह में भी मुकदमा पंजिकरित किया जाता है तीनों बच्चे अनात होकर घर पर थे और सोनी कहती है हमारे ससूर को पुलिस ने बुरी तरह से पीटा जो अधमरे हो गए सोनी च्छतिस गड़ के दंटेवाडा से भाग कर दिल्ली जाती है गुहार लगाने के लिए राजनेताओं के पास लेकिन पुलिस उसका पीछा कर अरेश्ट करती है मानसिक तथा सारिक परताजना देने के बाद जेल में सोनी को ठूस दिया जाता है बड़ा मारमिक प्रसंग है दोस्तों जेल में पहली बार बरसों बाद जब सोनी का सामना उसके पती से होता है तो उन्हें पहिचान नहीं पाती है जिसे नकसली बनाकर गंभीर धाराओं में अभियोग पंजी कृत कर जिल में डाला गया वैसे तो सोनी कई जिलों में रखी जाती है लेकिन पहली बार जब उसके पती से सोनी का सामना होता है तो देखती है हमारा गबरू जवान मजदूर हटा कटा सारिक सफठा वाला पती इस तरह से पीट पीट करके अधमरा कर दिया गया है कि वह साप और छिपकली गिर्गिट जैसा रेंग रेंग करके चल रहा है भला हो नियाले का जिसने सोनी के पती को बाईजयत रिहा कर दिया बरसों बार सोनी से जेल अधिकारियों ने पूछा अपने घर सुचना दिया अपने घका की अपने घर सुचना कर दो कि वह लोग आ करके तुम्हारे पती को ले जाएं सोनी ने कहा हमारे घर कोई ले जाने वाला नहीं है और जिस दसा में हमारे पती को गिरफतार किया गया है निर्दोस साबित हुए है कोई अफेन सुनके उपर नहीं बन रहा है उसी दसा में दवा इलाज करके खिला पिला करके हमारे पती को ठीक करो उन लोगों ने आखे तरेरा सोनी के प्रस्नों का जबाब उनके पास नहीं था कथा यहीं खतम नहीं होती है 11 साल बाद 2022 में समफ्त आरोपों से मुक्त होकर सोनी को जेल से रिहा किया गया बाहर निकली घर पहुँची तो पता लगा कि पुलिस की पिटाई से भुखमरी और मांसिक तथा सार्रिक यातना को जेलने वाला उसका रमवू अभी भी महिलाएं रोती हैं तो कहती हैं अरे हमार रमवू को करके रोती हैं उसका गबरू जवान उसका पती उस मांसिक और सारिक प्रतारणा को जेल नहीं पाया था अब वो इस दुनिया में नहीं रहा जब सोनी घर पहुचती हैं तो पता लगता है कि उसके मांग का सिंदूर उजड चुका है पिता पुलिस की पिटाई से बेदम हो चुके हैं वह चल नहीं सकते हमारे मकान सोनी बताती हैं कि हमारे मकान को नकसलियों ने पूरी तोर पर ध्वस्त कर दिया था वह लोग खूली आसमान में रहने के लिए बादित है क्योंकि उसको नकसलियों को पता था कि यहाँ पुलिस की मुखबिर है और पुलिस को यह था कि यहाँ नकसलियों की मुखबिर है उस बीच मारा गया यह बेकसूर्थ परिवार ना पुलिस ने साथ दिया साथ देने की बात का उनका है राष्ट द्रोह की धारा लगा दिया दोनों के दुस्मन के रूप में जाना जा रहा परिबार सोनी सोरी अभी बताती है कि जिन बच्चों को मैं पढ़ाती थी उनमें एक छातर बिरसा की मा मर गई थी घर से ले आकर के हमने उसे पढ़ाया क्योंकि बाप को पता लगा कि पुलिस ने नकसली बना दिया है बाद में पुलिस ने उसे पकड़ा और उसे उपर भेज दिया हमने इस भागे छात्र को खोजा और पढ़ाया इसका भी अपहरण हुआ था जिसे बाद में पुलिस ने खोजा और पिता को नक्सली बना करके पुलिस ने उपर भेजे ही दिया था हम उसके धर्म की माथी हमारे बच्चों के साथ साथ वह भी अनात हो गया हमारे जवान को पुलिस ने कुचल डाला हमारे जवानी को सत्या नास कर डाला हमारे मानवा अधिकार का पुलिस ने गला घोड दिया हमारे बच्चों की मुस्कान को पुलिस ने छीन लिया हमारा पती इतना पीटा गया मांसिक सारिक रूप सहिस कदर प्रताडित किया गया कि अब उसका साया उठ गया हमारे सिंदूर को उजार दिया गया वर्दी धारियों के गंजे गंदे आचरण ने सब कुछ खतम कर दिया हमारा पिता इनकी बरबरता पिटाई बरबर पिटाई के कारण घ रहेंगे आपने जाना बस्तर की अम्मा के बारे में ऐसे तमाम लोग जो निर्दोस हैं पुलिस ने उन्हें आरोपी बना करके गंभीर नकसली बना करके राटद्रो की धरा लगाया और नियाले ने उन्हें बाइज्यत रिहा किया कोई अफेंस उनके उपर नहीं बना जीवन अपने दायत्य के प्रती कब सचेस्ट होंगे कहना काफी कठीन है मैं हूं प्रजबूशान दूबे आधर पुर्वक हमारा प्रडाम स्विकार करें